सो दोस्तों फिर से एक बार स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel always winner में। दोस्तों बात करेंगे ICC T twenty world cup का। दोस्तों ये सेकंड सेमीफाइनल मैच खेला जाएगा इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच। और दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हमारा जो वीडियो होता है ये small league plus mega league का वीडियो होता है, तो हम स्मॉल लीग की टीम बनाएंगे, लेकिन हंड्रेड परसेंट हमारा दोस्तों फोकस होने वाला है कि इस मैच में दोस्तों हम दो करोड़ की मेगा लीग किस तरह से क्रैक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप हमारे Telegram Channel पे हो तो आपको पता होगा कि पिछले कुछ दिनों में हमने स्मॉल लीग में अल्ट्रा क्लीन स्वीप की है। साथ ही साथ दोस्तों हमें जो आपको मेगा लीग की छः टीम Telegram Channel पे प्रोवाइड करता हूँ, उस छः टीम ने तबाही मचा दी है। तो इस वीडियो की दोस्तों बात करेंगे तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको मेगा लीग की छः टीम बेहतरीन तरीके से बनाकर दिखाने वाला हूँ। टीम देखने के बाद आप खुद कहेंगे कि भाई हमें इस प्लेयर को ड्रॉप करना ही चाहिए, और आप ये भी कहेंगे कि भाई ये बड़ा प्लेयर ना इस मैच में फ्लॉप हो सकता है, इसको लेना ही नहीं चाहिए। अब देखिए दोस्तों बात करेंगे इस मैच में अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो स्मॉल लीग के लिए मैच उतना ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। हेड टू हेड थ्री मेंबर्स में इन्वेस्टमेंट करना है, हेड टू हेड थ्री मेंबर्स में हम क्लीन स्वीप ईजिली करेंगे। वही दोस्तों बात करेंगे मेगा लीग की, तो मैं आपसे कहना चाहता हूँ मेगा लीग की छः टीम आपको कहाँ पे मिलेगी। दोस्तों मेगा लीग की छः टीम आपको मिलेगी टॉस के बाद। जैसे ही टॉस होता है तो मैं आपको पाँच मिनट के अंदर मेगा लीग की छः टीम Telegram Channel पे प्रोवाइड करूंगा। Telegram Channel की लिंक दोस्तों हमेशा की तरह आपको फर्स्ट comment में और डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो लिंक पे क्लिक करके सिर्फ आप हमारे Telegram Channel पे ज्वाइन हो सकते हैं। और किसी भी दोस्तों फेक चैनल पे ज्वाइन नहीं होना है, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ फ्री टीम प्रोवाइड करता हूँ। अब देखिए दोस्तों बात करेंगे सबसे पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन की। अगर दोस्तों आपके पास इन्फॉर्मेशन नहीं है तो टीम उतनी ही ज़्यादा गलत बनेगी। वेदों की दोस्तों बात करेंगे, गयाना का पिच होगा सबसे ज़्यादा खतरनाक इस ICC T twenty world cup का ये पिच होने वाला है। और देखिए दोस्तों ये पिच इतना ज़्यादा खतरनाक क्यों है, मैं आपको टाइमिंग बता देता हूँ। आठ बजे मैच स्टार्ट होगा, साढ़े सात बजे मैच, साढ़े सात बजे आपको ऑनलाइन रहना होगा। और देखिए पिच रिपोर्ट की दोस्तों बात करेंगे तो गयाना का जो पिच है सबसे ज़्यादा खतरनाक पिच है इस पूरे ICC T twenty world cup में, क्योंकि दोस्तों देखा जाए ये पिच बैलेंस है। और दोस्तों जब भी पिच बैलेंस होती है तो आपको ये समझना पड़ेगा कि बैट्समैन को भी सपोर्ट मिलता है, बॉलर्स को भी सपोर्ट मिलता है, लेकिन बैट्समैन को कितने परसेंट सपोर्ट मिलेगा या बॉलर्स को कितना सपोर्ट मिलेगा ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो फाइनल पिच रिपोर्ट हमेशा की तरह दोस्तों इंपॉर्टेंट होगी। देखिए दोस्तों इस पिच पे जो भी टीम टॉस विन करेगी तो मुझे लगता है वो पहले बॉलिंग करने का डिसीजन ले सकते हैं। रोहित शर्मा भी अगर टॉस विन करते हैं तो पहले बॉलिंग करने का ही डिसीजन लेंगे, क्योंकि दोस्तों देखा जाए तो इस पिच पे फर्स्ट इनिंग में काफ़ी ज़्यादा अच्छा सपोर्ट मिलता है बॉलर्स को, और हो सकता है कि इंग्लैंड के एक से लेकर दो विकेट आपको पहले पावर प्ले में जाते हुए नजर आ सकते हैं। दोस्तों देखा जाए तो सेकंड इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा बहुत ईजी होता है, बट I think so मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा है, क्योंकि दोस्तों जो भी पिच रिपोर्ट आएगी फाइनल उसी पे दोस्तों हमें डिपेंड रहना पड़ेगा। दोस्तों लास्ट के कुछ मैचेस की रिकॉर्ड की बात करेंगे तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे लास्ट के टोटल यहाँ पे पाँच मैचेस खेले गए। अब इन पाँच मैचेस से दोस्तों हमें ये पता चलेगा कि इस पिच का एवरेज स्कोर कितना है, इस पिच पे कितना स्कोर बन सकता है। देखिए पहला जो मैच था 136 पे 8 विकेट, पूरी तरह से बैलेंस, मतलब यहाँ पे बैट्समैन को भी सपोर्ट मिला, बॉलर्स को भी। फिर दोस्तों अफगानिस्तान युगांडा, अफगानिस्तान को पूरी तरह से बैटिंग सपोर्ट मिला, तो यहाँ पे दोस्तों बैट्समैन को सपोर्ट मिला। फिर दोस्तों पीएनजी वर्सेस युगांडा, पूरी तरह से बॉलर्स को सपोर्ट। फिर अफगानिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड, तो पूरी तरह से बैट्समैन को सपोर्ट। और वेस्ट इंडीज वर्सेस युगांडा, तो दोस्तों यहाँ पे पूरी तरह से आप चेक कर सकते हैं कि बैट्समैन को सपोर्ट मिला। अब यहाँ पे दोस्तों देखने वाली बात यह है कि पिच पे अगर बैट्समैन को सपोर्ट मिलेगा तो हमें कितने बैट्समैन को ट्राई करना चाहिए, बॉलर्स को सपोर्ट मिलेगा तो क्या दोस्तों हमें पांच बॉलर्स को ट्राई करना चाहिए। अदरवाइज दोस्तों ये कहना चाहता हूँ इस पिच पे पेसर को 42 विकेट मिले हैं और स्पिनर्स की दोस्तों बात करेंगे 30 विकेट। तो स्पिनर को अगर आपको ट्राई करना है तो आपको ऐसे स्पिनर को ट्राई करना चाहिए जो 100% पॉइंट दे। अदरवाइज अगर कोई स्पिनर बैटिंग से भी पॉइंट दे सकता है, जैसे कि रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, तो इनको गलती से भी आपको ड्रॉप नहीं करना है। वही दोस्तों बात करेंगे इंडिया के तरफ से, जैसे कि आपको पता है कुलदीप यादव है, जसप्रीत बुमराह है, अर्शदीप सिंह है और दोस्तों यहाँ पे देखा जाए अक्षर पटेल है। मेरे हिसाब से दोस्तों ये चारों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट बॉलर जो पूरे ओवर कंप्लीट करेंगे। उसके बाद देखिए हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा और दोस्तों यहाँ पे देखा जाए अक्षर पटेल, तो मुझे लगता है हार्दिक पांड्या से दो ओवर कंप्लीट कराए जा सकते हैं। दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैच नहीं हो रहा है कि बड़े बड़े हिट लगेंगे। हार्दिक पांड्या भी आपको इस मैच में एक से लेकर दो विकेट निकालते हुए नजर आ सकते हैं। अक्षर पटेल अपनी स्पिनिंग का जो जादू बिखेरेंगे इस पिच पे, आप खुद कहेंगे कि भाई अक्षर पटेल को लेना ही चाहिए था, क्योंकि अक्षर पटेल को इस मैच में बैटिंग करने का मौका मिला जो कि सातवें नंबर पे आते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा धूम मचाने वाले। वही दोस्तों बात करेंगे इंग्लैंड की तरफ से, तो क्रिस जॉर्डन है, आदिल रशीद है, Reece Topley, Jofra Archer most important दोस्तों ये चार बॉलर होने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो आप चेक कर सकते हैं Sam Curran, Livingstone, Moeen Ali. Sam Curran दो ओवर कंप्लीट कर सकते हैं, लेकिन मोइन अली से इस मैच में 100% दोस्तों जॉस बटलर बॉलिंग कराएंगे, क्योंकि मोइन अली वर्सेस दोस्तों इंडिया का थोड़ा बहुत यहाँ पे जो कंफ्यूजन बना रहता है वह हमेशा ही होता है। अब देखिए दोस्तों बात करेंगे यहाँ पे, तो आप चाहे तो इंडिया के लास्ट के कुछ मैचेस का रिकॉर्ड आपके सामने, वैसे मुझे पता है रिकॉर्ड उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं आपसे कहूँगा कि रविंद्र जडेजा का रिकॉर्ड देखो तो आप कहेंगे भाई रविंद्र जडेजा का रिकॉर्ड देखना चाहिए, अरे प्लेयर ऐसा है जो हमें पता है किस तरह से खेलता है। लेकिन बात करेंगे इंग्लैंड का, तो आप यहाँ पे वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। जैसे कि मैं आपसे कहूँगा कि एच ब्रुक कितना स्कोर किया आपको पता है, तो आप कहेंगे भी नहीं भाई मुझे तो एच ब्रुक के बारे में नहीं पता। तो यहाँ पे दोस्तों आप रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं कि भाई एच ब्रुक ने लास्ट मैच में बैटिंग नहीं मिली, लेकिन उससे पहले 53 रन की पारी खेली, मतलब बैट्समैन अच्छे स्कोर कर सकते हैं, लेकिन सिलेक्शन कितना है 15 से लेकर सिर्फ 20% इनका सिलेक्शन है। अब देखिए दोस्तों बात करेंगे, सबसे पहले तो ये जानना इंपॉर्टेंट है कौन किस नंबर बैटिंग करने के लिए आता है। उसके बाद जो दोस्तों हमारी टीम बनती है ना वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक बनती है दोस्तों मेगा लीग की, और दोस्तों हमारा रैंक भी उसी तरह से अच्छा आता है। देखिए विकेट कीपर सेक्शन की बात करेंगे, ऋषभ पंत थर्ड नंबर पे आ सकते हैं, बटलर ओपन करते हैं, फिलिप सॉल्ट दोस्तों ओपन करते हैं। उसके बाद दोस्तों बैटिंग सेक्शन की बात करेंगे, रोहित शर्मा आपको पता है विराट कोहली के साथ ओपन करते हैं, सूर्य कुमार यादव फोर्थ नंबर पे आते हैं, एच ब्रुक फोर्थ नंबर पे आते हैं, जॉनी बेयरस्टो दोस्तों थर्ड नंबर पे आएंगे, कंफर्म है, मुझे लगता है कंफर्म बैटिंग ऑर्डर मैं आपको टॉस के पहले ही बता रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो हार्दिक पांड्या सिक्स नंबर पे आएंगे, मोइन अली कंफर्म फिफ्थ नंबर पे आएंगे, अक्षर पटेल सातवें नंबर पे आ सकते हैं। इनको रविंद्र जडेजा से ऊपर भेजा जा सकता है। लास्ट मैच में रविंद्र जडेजा को अक्षर पटेल से ऊपर भेजा गया था। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे सैम करन सातवें नंबर पे आ सकते हैं, लिविंगस्टोन सिक्स नंबर पे आ सकते हैं, शिवम दुबे फिफ्थ नंबर पे, रविंद्र जडेजा और अक्षर पटेल का प्लेस कंफर्म नहीं कि कौन ऊपर में बैटिंग करने के लिए आ सकता है। वही दोस्तों बात करेंगे इस मैच का सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा दोस्तों बॉलिंग सेक्शन। हमारे पास जो मेन बॉलर्स है जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव। अब मुझे पता है कि इंडिया की टीम बैटिंग करे या दोस्तों बॉलिंग करे, आप इन तीनों में से किसी भी बॉलर को ड्रॉप नहीं करना है क्योंकि इंडिया के बॉलर्स का फॉर्म काफ़ी ज़्यादा अच्छा चल रहा है। इंग्लैंड की दोस्तों बात करेंगे तो आपको आदिल रशीद को ड्रॉप नहीं करना है क्योंकि स्पिनर को सपोर्ट मिलेगा। जोफ्रा आर्चर, क्रिस जॉर्डन। अब ऐसा अगर देखा जाए दोस्तों तो हमें छः बॉलर्स को लेना चाहिए, लेकिन नहीं, इस पिच के आपको ज़्यादा से ज़्यादा तीन से लेकर चार बॉलर को लेना है। बॉलिंग पिच होती है तो पाँच बॉलर, बैटिंग पिच होती है तो तीन से लेकर चार बॉलर मोस्ट इंपॉर्टेंट जो दोस्तों विकेट निकाल के दे सकते हैं। वही दोस्तों बात करेंगे ओपनिंग बॉलर्स की तो जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह है। जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह डेथ बॉलिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों Reece Topley, Jofra Archer, Sam Curran, Jofra Archer दोस्तों डेथ बॉलिंग कर सकते हैं। वही दोस्तों बात करेंगे तो ये ट्रम्प प्लेयर होने वाले हैं। दोस्तों हमेशा की तरह आपको बताना चाहता हूँ, ट्रम्प प्लेयर हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं। वो ट्रम्प प्लेयर जो दोस्तों हमें मेगा लीग विन करवा सकते हैं। जो भी दोस्तों मैंने आपको ट्रम्प प्लेयर बताए पिछले कुछ दिनों में वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास टोटल सात ट्रम्प प्लेयर है, जिनमें से दो से तीन ही प्लेयर आपको हंड्रेड परसेंट मेगा लीग में पॉइंट देते हुए नजर आएंगे। अब ट्रम्प प्लेयर के बारे में आपको नहीं पता, मैं आपको बताना चाहता हूँ। मान लीजिए रोहित शर्मा, अक्षर पटेल। रोहित शर्मा का सिलेक्शन कितना है? रोहित शर्मा का सिलेक्शन होगा साठ परसेंट के ऊपर। अक्षर पटेल का सिलेक्शन हो सकता है मेरे हिसाब से तीस परसेंट तक या दोस्तों चालीस परसेंट तक। अब इस मैच में आप चेक कीजिए कि अगर रोहित शर्मा फ्लॉप होते हैं, आप अक्षर पटेल को ट्राई करते हैं, रोहित शर्मा को ड्रॉप करते हैं, तो आपने किसी बड़े प्लेयर को ड्रॉप किया और दोस्तों छोटे प्लेयर को लिया, तो ऑब्वियसली बात है आपकी जो दोस्तों ड्रीम टीम होगी ना वो ऊपर जाएंगी। एक एग्जाम्पल और देता हूँ, जैसे कि मान लीजिए कि इस मैच में लिविंगस्टोन वर्सेस मोइन अली है। मोइन अली का सिलेक्शन आपको मिलेगा साठ परसेंट, लिविंगस्टोन का सिक्स दोस्तों यहाँ पे मिलेगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा बीस परसेंट। अब यहाँ पे दोस्तों देखा जाए तो मोइन अली अगर पंद्रह रन बनाते विकेट नहीं मिलता, लेकिन लिविंगस्टोन इस मैच में पच्चीस रन बना के विकेट निकालते। तो देखिए जो जितना ज़्यादा पॉइंट देगा, ये आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है, मैं बच्चे जैसे समझा रहा हूँ, जो जितना ज़्यादा पॉइंट देगा उतना ही दोस्तों अप करेगा। तो हमारे पास जो ट्रम्प प्लेयर है एच ब्रुक फोर्थ नंबर पे आते हैं, जॉनी बेयरस्टो, ये तो आप चेक कर सकते हैं कौन किस नंबर पे आता है, मैंने आपको बताया है। Jonny Bairstow, Sam Curran, Livingstone, Shivam Dube, Ravindra Jadeja, Reece Topley. और शिवम दुबे के बारे में दोस्तों मैंने आपसे कहा था कि ड्रीम टीम में दिख सकते हैं, वो दिखे भी थे, तो मेरे हिसाब से दोस्तों इस मैच में भी दिख सकते हैं अगर बैटिंग करने का मौका मिला। आ, लेकिन दोस्तों देखा जाए सात ही प्लेयर ऐसे हो गए जिनमें से दो से तीन प्लेयर आपको हंड्रेड परसेंट मेगा लीग की टीम में दिखने वाले। कैप्टन वाइस कैप्टन की दोस्तों बात करेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों ये जानना है कि इस पिच पे आप चेक करेंगे तो रोहित शर्मा है, हार्दिक पांड्या, विराट कोहली, जॉस बटलर, अर्शदीप सिंह।
ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन हो गया स्मॉल लीग के लिए। वही दोस्तों बात करेंगे जसप्रीत बुमराह, सूर्य कुमार यादव, कुलदीप यादव, ऋषभ पंत, फिलिप सॉल्ट। तो दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जिन्हें हम दोस्तों मेगा लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। अब दोस्तों हमें करना क्या है, हमें सबसे पहले स्मॉल लीग की टीम बनानी है, उसके बाद दोस्तों मैं आपको मेगा लीग की दो करोड़ वाली टीम बनाकर दिखाने वाला हूँ। सीधा चलेंगे दोस्तों एप्लीकेशन पे और यहाँ पे दोस्तों हमारे पास तीन ऑप्शन अवेलेबल है, ऋषभ पंत है, जॉस बटलर, दोस्तों फिलिप सॉल्ट। अब यहाँ पे दोस्तों देखने वाली बात है कि तीनों का ही जो सिलेक्शन आपको मिलेगा अच्छा मिलेगा, ठीक है, तीनों का ही सिलेक्शन अच्छा है, लेकिन इन तीनों में से दोस्तों जो विकेट कीपिंग करेंगे ऋषभ पंत और दोस्तों जॉस बटलर दोनों विकेट कीपिंग करेंगे। ऋषभ पंत थर्ड नंबर पे आते हैं, नो डाउट ऋषभ पंत अच्छा खेलेंगे इस मैच में, अच्छा स्कोर करेंगे। जॉस बटलर की दोस्तों बात करेंगे तो ये ओपन करेंगे, नो डाउट इनको ड्रॉप नहीं करना है। देखिए हम स्मॉल लीग की टीम पहले बना रहे, उसके बाद दोस्तों मेगा लीग की टीम बनाएंगे। अगर स्मॉल लीग की टीम बनानी है तो हमें दोस्तों यही करना है कि हमें इन दोनों प्लेयर को लेना चाहिए। क्या फिलिप सॉल्ट को लेना चाहिए? फिलिप सॉल्ट भी ओपन करते, लास्ट के दो मैचेस में उतना ज़्यादा कुछ नहीं कर पाए हैं, उससे पहले 87 रन, उससे पहले भी दो मैचेस में फ्लॉप हुए। तो Philip Salt up and down करते हैं, बड़े हिट लगाना जानते हैं, बड़ा स्कोर कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पे रिस्क नजर आ रहा है फिलिप सॉल्ट पे। और देखिए पिच अगर बैटिंग पिच होती है, बैट्समैन को सपोर्ट मिलता है, तो मैं आपसे यही कहूँगा कि इस पिच पे Jos Buttler, Philip Salt, Rohit Sharma, Virat Kohli, इन दोनों ही टीमों के दो दो ओपनर में से कोई ना एक फ्लॉप हो सकता है। मुझे नहीं लगता रोहित शर्मा इस मैच में फ्लॉप हो गए, संभल कर खेलेंगे। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तो इन्होंने तूफानी पारी खेली, इस मैच में थोड़ा संभल कर खेलेंगे, इतना ज़्यादा हाई रिस्क नहीं लेंगे, लेकिन स्कोर बढ़ाएंगे क्योंकि सेमीफाइनल है, सभी के ऊपर प्रेशर होगा। और फिलिप सॉल्ट को फिलहाल के लिए ड्रॉप कर, मैं ये नहीं कह रहा हूँ फिलिप सॉल्ट नहीं चलेंगे, फिलहाल के लिए ड्रॉप करेंगे। और दोस्तों बात करेंगे बैटिंग सेक्शन की, तो यहाँ पे दोस्तों रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, विराट कोहली, इन तीनों को लेना चाहिए। आप कहेंगे भाई आप उन प्लेयर को क्यों ट्राई कर रहे हो जिनका सिलेक्शन अच्छा है? मैं उन प्लेयर्स को ट्राई नहीं कर रहा हूँ जिनका सिलेक्शन अच्छा है, मैं उन प्लेयर्स को ट्राई कर रहा हूँ जिन पे मुझे ट्रस्ट है कि फ्लॉप नहीं होंगे। वही दोस्तों बात करेंगे ब्रुक, तो देखिए ब्रुक फोर्थ नंबर पे आते हैं, लास्ट मैच में बैटिंग नहीं मिली, उससे पहले 53 रन, फिर से बैटिंग नहीं मिली, उससे पहले 47 रन, फिर से बैटिंग नहीं मिली, उससे पहले 20 रन। देखिए यहाँ पे दोस्तों देखा जाए ब्रुक को बैटिंग नहीं मिलती, अब बैटिंग मिलती है तो ये तकरीबन 25 से लेकर 30 या 50 रन भी बना देते। तो रिस्क थोड़ा बहुत लेना चाहते हो ना, बैटिंग पिच पता चलती है हमें कि बैटिंग पिच है, तो एज ब्रुक को ट्राई करना चाहिए जो फोर्थ नंबर पे आते हैं। मेरे हिसाब से एज ब्रुक या दोस्तों जॉनी बेस्टो दोनों में से किसको लेना चाहिए, तो बेस्टो का परफॉर्मेंस उतना ज़्यादा अच्छा नहीं रहा है जितना दोस्तों ब्रुक का रहा है, लेकिन बेस्टो के पास एक एडवांटेज ये है कि दोस्तों ये थर्ड नंबर पे आते हैं और बैलेंस पिच पे जनरली क्या होता है, third fourth and fifth number वाला प्लेयर इंपॉर्टेंट होता है, ओपनर में से कोई फ्लॉप होता है अगर बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है। लेकिन यहाँ पे दोस्तों हम ड्रॉप करेंगे इनको। ऑलराउंडर सेक्शन की दोस्तों बात करेंगे तो हार्दिक पांड्या, इनको ड्रॉप नहीं करना चाहिए, सिक्स नंबर पे आएंगे। मोइन अली की दोस्तों बात करेंगे फिफ्थ नंबर पे आएंगे। मुझे मोइन अली पे इतना ज़्यादा ट्रस्ट नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा दो ओवर कंप्लीट करेंगे। देखिए मोइन अली दो ओवर कंप्लीट करेंगे, सैम करन दो ओवर कंप्लीट करेंगे। बाकी इनके पास जो मेन बॉलर्स है वही बॉलर यहाँ पे बॉलिंग कर सकते हैं। मेरे हिसाब से दोस्तों देखा जाए तो यहाँ पे अगर चेक करेंगे, मैं, मैं आपको फिर से एक बार चेक करके बता देता हूँ क्योंकि थोड़ा बहुत कन्फ्यूज़न होता है। देखिए यहाँ पे दोस्तों देखा जाए तो सैम करन दो ही ओवर कंप्लीट करेंगे, मोइन अली भी दोस्तों दो ही ओवर कंप्लीट करेंगे। और हो सकता है कि दो ओवर में अगर मोइन अली को विकेट ना मिले या दोस्तों मोइन अली फिफ्थ नंबर पे बैटिंग करने के आने के बाद फ्लॉप हो जाए तो हमारी टीम का एक प्लेयर तो वैसे भी फ्लॉप होगा। तो दोस्तों हमें इतना ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है और मेरे हिसाब से दोस्तों हमें करना क्या है, हमें मोइन अली को ड्रॉप करना है। हमें दोस्तों अक्षर पटेल को क्यों लेना चाहिए, ये सातवें नंबर पर आएंगे रविंद्र जडेजा के ऊपर। बैटिंग पिच होती है या दोस्तों नहीं भी होती है, बैटिंग करने का मौका मिला तो इंपॉर्टेंट हो गया, अदरवाइज अक्षर पटेल विकेट तो निकालते हैं। दोस्तों ये हमारा एक रिस्क होने वाला है अक्षर पटेल, क्योंकि दोस्तों हमने बड़े प्लेयर को ड्रॉप किया, मोइन अली को, अक्षर पटेल को हमने टीम में ट्राई किया। वही दोस्तों बात करेंगे बॉलिंग सेक्शन की। मैं आपको ऑलराउंडर सेक्शन से एक प्लेयर और लेके बताने वाला हूँ, लेकिन बॉलिंग सेक्शन की बात करेंगे। जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह, कुलदीप यादव, इन तीनों में से किसी को भी ड्रॉप नहीं करना है। आदिल रशीद का जो परफॉर्मेंस रहा है ना वो काफ़ी ज़्यादा काबिल तारीफ रहा है। मुझे लगता है कि ये आदिल रशीद इस मैच में विकेट निकाल सकते हैं, इंडिया को संभल के रहना पड़ेगा इनकी स्पिन से। और दोस्तों बात करेंगे जोफ्रा आर्चर है, क्रिस जॉर्डन, दोस्तों रिस टोपली। अब देखिए यहाँ पे कंफ्यूजन क्या होगा कि अगर इंग्लैंड की टीम बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है, बॉलर्स को सपोर्ट मिलता है, तो जोफ्रा आर्चर को 100% टीम में रखना है, ड्रॉप नहीं करना है। लेकिन दोस्तों बात करेंगे इंडिया की टीम बॉलिंग करने का डिसीजन लेती है तो सैम करन को आप टीम में ट्राई कर सकते हैं एज अ ऑप्शन कि दोस्तों ये बैटिंग प्लस बॉलिंग से हमें पॉइंट दे सके जो सातवें नंबर पर आएंगे। लास्ट मैच में दो विकेट निकाल चुके हैं। या दोस्तों बात करेंगे तो आप यहाँ पे एच ब्रुक को ट्राई कर सकते हैं, इंग्लैंड की टीम अगर पहले दोस्तों यहाँ पे बैटिंग करने का डिसीजन ले तो दोस्तों एक प्लेयर कंफ्यूजन वाला होने वाला है और मेरे हिसाब से दोस्तों मैं जिस प्लेयर को लेने वाला हूँ वो दोस्तों होने वाले है सैम करन। वो सैम करन मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट हो गया। स्मॉली की टीम देखिए यहाँ पे हमने किया क्या, हमने सिर्फ तीन प्लेयर इंग्लैंड की तरफ से लिए क्योंकि मुझे लगता है इंडिया की टीम इस मैच में विन करेगी। और दोस्तों बैट्समैन को सपोर्ट मिलता है तो आप देख सकते हैं ये एक दो तीन और दोस्तों चार नंबर के बैट्समैन हमारे पास है, साथ ही साथ एक दो तीन चार बॉलर हमारे पास है। दोस्तों यहाँ पे हमने क्या किया, हमने अक्षर पटेल को ड्रॉप किया है, ठीक है। अक्षर पटेल की जगह पे हम यहाँ पे देख सकते हैं अक्षर पटेल को और सैम करन को ले सकते हैं। मैंने थोड़ा बहुत कंफ्यूजन किया है तो दोस्तों यहाँ पे अगर देखा जाए तो हम इसी तरह से टीम बना सकते हैं। अक्षर पटेल या दोस्तों सैम करन दोनों में से कोई एक प्लेयर हो सकता है जो इस मैच में ट्रम्प प्लेयर होगा। स्मॉल लीग के लिए हम क्लीन स्वीप कर सकते हैं। अब देखिए मेगा लीग की टीम बनानी है तो सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों ये जानना है कि मेगा लीग के कौन से ऐसे प्लेयर होंगे जो इस मैच में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। अब मेगा लीग की टीम बनाएंगे तो सबसे पहले मेगा लीग के प्लेयर्स को ट्राई करेंगे। तो मेरे हिसाब से दोस्तों एच ब्रुक इंपॉर्टेंट हो गए, जॉनी बेयरस्टो है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे सैम करन, लिविंगस्टोन है, शिवम दुबे, रविंद्र जडेजा। शिवम दुबे रविंद्र जडेजा के बारे में मैंने आपसे स्मॉल लीग के बारे में इसलिए नहीं कहा क्योंकि इतना ज़्यादा इफेक्टिव स्मॉल लीग में तो नहीं होंगे। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे नीचे में रिस टोपले है। अब हमारे पास दोस्तों ये सात प्लेयर ऐसे जिनमें से हंड्रेड परसेंट दो से तीन प्लेयर आपको मेगा लीग की टीम में दिखेंगे, तीन प्लेयर कंफर्म हो सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे तो मुझे लगता है कि इस मैच में जॉनी बेयरस्टो उतना ज़्यादा कमाल नहीं कर पाएंगे, एच ब्रुक इस मैच में चलेंगे। मैं आपको यहाँ पे क्लिक करके बता देता हूँ, एच ब्रुक चलेंगे, जॉनी बेयरस्टो फ्लॉप हो गए। शिवम दुबे कुछ आएंगे लेकिन कमाल नहीं कर पाएंगे, रविंद्र जडेजा कुछ नहीं कमाल कर पाएंगे, सैम करन इस मैच में चलेंगे, साथ ही साथ लिविंगस्टोन फ्लॉप हो गए। और दोस्तों यहाँ पे देखा जाए तो रिस टोपले को एक विकेट मिल सकता है, ठीक है। अब दोस्तों मैंने आपको दो प्लेयर बता दिए, एच ब्रुक, सैम करन। अब तीसरे प्लेयर की दोस्तों बात करेंगे तो देखिए बैट्समैन को सपोर्ट मिलेगा तो जॉनी बेयरस्टो पॉइंट दे सकते हैं। अगर बैलेंस पिच होती है पूरी तरह से बैट्समैन प्लस बॉलर की सपोर्ट मिलेगा तो लिविंगस्टोन, शिवम दुबे फ्लॉप हो गए, रविंद्र जडेजा चलेंगे। मेरे हिसाब से दोस्तों तीन प्लेयर जो मैं आपको फाइनल बता सकता हूँ वो दोस्तों हो गए एच ब्रुक है, सैम करन, दोस्तों रविंद्र जडेजा, ये तीन प्लेयर फाइनल हो सकते हैं। अब देखिए मेगा लीग की टीम बनानी है तो सबसे पहले हमें करना क्या है, हम दोस्तों उन प्लेयर्स को ट्राई करेंगे जो हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो गए, जो दोस्तों यहाँ पे फ्लॉप नहीं हो गए, ऐसे प्लेयर्स जो बिल्कुल भी फ्लॉप नहीं हो गए। स्मॉल लीग की टीम में दोस्तों हमने फिलिप सॉल्ट को ड्रॉप किया था क्योंकि हमें लगता है कि ये फ्लॉप हो सकते हैं, लेकिन इस मैच की दोस्तों बात करेंगे मुझे लगता है ऋषभ पंत, जॉस बटलर दोनों चलेंगे, मुझे लगता है रोहित शर्मा, विराट कोहली दोनों चलेंगे। उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है हार्दिक पांड्या चलेंगे, उसके बाद दोस्तों जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह और दोस्तों मुझे लगता है जोफ्रा आर्चर चलेंगे। ये आठ प्लेयर ऐसे हैं जो मुझे लगता है हंड्रेड परसेंट चलेंगे, इनमें से कोई भी प्लेयर फ्लॉप नहीं होगा। दोस्तों ये मेरी सोच है, हो सकता है आप कुछ अलग सोचे। अब दोस्तों इनमें क्या करना है, हमें तीन प्लेयर को ऐड करना है और वही दोस्तों हमारी दोस्तों मेगा लीग की टीम बन के रेडी होगी। अदरवाइज स्मॉल मेगा लीग की जो छः टीम है वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अब देखिए मैंने आपसे कहा है कि मुझे फिलिप सॉल्ट पे ट्रस्ट नहीं है, लेकिन किसी एक टीम में ट्रस्ट नहीं है। पिछले मैच में भी मैंने आपको कहा था रोहित शर्मा पे मुझे ट्रस्ट नहीं है, लेकिन किसी एक मैच, एक टीम में, बाकी टीम में तो हमने रोहित शर्मा को ट्राई किया था ना, तो इसी तरह से कहूँगा कि हर टीम में ड्रॉप नहीं करना है, किसी एक टीम में ड्रॉप करना है। फिलिप सॉल्ट को किसी एक टीम में ड्रॉप किया है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे सूर्य कुमार यादव आएंगे, स्कोर करेंगे, लेकिन ड्रीम टीम में नहीं दिखेंगे। मैं आपसे ये नहीं कहता हूँ कभी भी कि जिस प्लेयर को हम ड्रॉप करें वो स्कोर नहीं करेंगे, मैं आपसे ये कहता हूँ कि ये प्लेयर ड्रीम टीम में नहीं दिखेगा। और ऑब्वियसली बात दोस्तों ये है कि जो भी मेगा लीग विन करता है उसकी टीम जो होती है वो ड्रीम टीम होती है, तो हमें ड्रीम टीम वाले प्लेयर चाहिए। सूर्य कुमार यादव चलेंगे, स्कोर करेंगे, लेकिन ड्रीम टीम में नहीं दिखेंगे, उतने ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होंगे जितना दोस्तों मुझे लगता है एच ब्रुक हो गए। तो दोस्तों ये हमारा फर्स्ट रिस्क होने वाला है। उसके बाद दोस्तों बात करेंगे तो मोइन अली को ड्रॉप करेंगे, अक्षर पटेल को मुझे लगता है सैम करन इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। वही दोस्तों बात करेंगे, मुझे लगता है कि इस मैच में हमें आदिल रशीद को, कुलदीप यादव को, दोनों को ड्रॉप करना चाहिए, स्पिनर को सपोर्ट मिले या ना मिले, लेकिन एक टीम में, हर टीम में नहीं, एक टीम में ड्रॉप करना है। वही दोस्तों बात करेंगे रविंद्र जडेजा को हम पिक करेंगे। देखिए इस तरह से हमने दोस्तों मेगा लीग की टीम बनी है। अब मेगा लीग की टीम में हमने बहुत बड़ा बड़ा रिस्क लिया, फिलिप सॉल्ट को ड्रॉप किया। हो सकता है फिलिप सॉल्ट ड्रीम टीम में ना दिखे, मैं ड्रीम टीम में ना दिखने वाली बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे ये नहीं कह रहा हूँ कि स्कोर नहीं करेंगे। उसके बाद दोस्तों हो सकता है रोहित शर्मा इस मैच में उतना ज़्यादा इफेक्टिव ना हो। उसके बाद दोस्तों मुझे लगता है कि यहाँ पे अगर देखा जाए तो मोइन अली इंपॉर्टेंट ना हो, यहाँ पे दोस्तों देखा जाए तो कुलदीप यादव, आदिल रशीद ये इंपॉर्टेंट ना हो। तो ये देखिए दोस्तों इस तरह से हमारी मेगा लीग की टीम बनी है। अब देखिए यहाँ पे हमने रिस्क जो लिया है ना सैम करन पे, सॉरी सैम करन पे, उसके बाद रविंद्र जडेजा और दोस्तों एच ब्रुक, ये तीन प्लेयर इस मैच में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अब देखिए दोस्तों हमने आपके लिए जो मेगा लीग की छः टीम बनाई है, छः टीम दिखा देता हूँ मैं आपको, और सभी टीम में हमने लॉजिकली प्लेयर्स को लिया है। हमने ये भी सोचा कि भाई रोहित शर्मा को भी कैप्टन बनाना चाहिए, हमें जॉनी बेयरस्टो को भी कैप्टन बनाना चाहिए, जोफ्रा आर्चर को भी बनाना चाहिए, बहुत बड़े बड़े रिस्क लिए। तो सभी टीम का वीडियो पॉज करके स्क्रीनशॉट निकाल सकते हैं। फाइनल टीम आपको Telegram Channel पे मिलेगी, वैसे भी आपको पता है ये फर्स्ट टीम होगी, स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, टीम लगा दीजिए। दोस्तों ये सेकंड टीम होगी, उसके बाद दोस्तों ये थर्ड टीम है, उसके बाद दोस्तों ये फोर्थ टीम है, सॉरी ये फोर्थ टीम है, उसके बाद दोस्तों ये फिफ्थ टीम है और दोस्तों ये फाइनल टीम है। सभी टीम्स आपको Telegram Channel में मिलेगी। Telegram Channel की लिंक दोस्तों आपको फर्स्ट comment में और डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो लिंक पे क्लिक करके सीधा आप हमारे दोस्तों Telegram Channel पे ज्वाइन हो सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching guys. और आपसे कहना चाहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, मेरा मोटिवेशन वैसे ही बढ़ता रहेगा।